बीस पचास लोग हैं, सौ दो सौ लोग हैं, हज़ार दो हज़ार लोग हैं, या आप कोई भी एक्टिविटी के माध्यम से कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी हम उनसे कराते हैं जिसकी वजह से वो लोग ऐसे कड़वा शब्द हो दूसरे के हृदय में ना बाण की तरह चुभ जाए। लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं सही तरीके के एग्जाम्पल एंड रेफरेंसेस से। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Mettas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम में से हर व्यक्ति के जीवन में ऐसा मौका ज़रूर आता है जब हमें मंच पर आमंत्रित किया जाता है और जैसे ही हमारा नाम अनाउंस होता है ना, हमारे हाथ पैर कांपने लग जाते हैं, दिल की धड़कन तेज हो जाती है, गला सूखने लग जाता है और दिमाग तो जैसे शून्य हो जाता है। अब लगता है यार पता नहीं क्या होगा मेरे साथ और मैं कैसे मंच पर जाकर कुछ बोल पाऊंगा। अगर आप कुछ तैयारी पहले से करके रखें तो आप हमेशा मंच पर बेहतर तरीके से अपनी बात को रख सकते हैं और लोगों के दिलों को जीत सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं मंच पर बोलने की कला। तो सबसे पहले नो योर ऑडियंस। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, हमें ये पता ही नहीं होता कि किस तरह के लोगों के सामने हमें बोलना है। तो हमें पता होना चाहिए कि किस तरह के लोगों के सामने हमें बोलना है, तभी हमें निर्णय कर पाएंगे कि हमें कैसे बोलना है और कितनी देर बोलना है। सबसे पहली बात है साइज ऑफ ऑडियंस। आपको ये पता होना चाहिए कि किस साइज ऑफ ऑडियंस से आप बात करने जा रहे हैं। वहाँ दो चार पाँच लोग हैं, दस बीस पचास लोग हैं, सौ दो सौ लोग हैं, हज़ार दो हज़ार लोग हैं, या आप ऑनलाइन बहुत सारे लोगों को एक साथ इंटरेक्ट करने वाले हैं। इसीलिए आपको साइज ऑफ ऑडियंस जरूर पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है एज ग्रुप, कि किस एज ग्रुप के लोगों को आप अपनी बात बोलना चाहते हैं। तो यहाँ पर एज ग्रुप पता होगा तो आपके बात करने का तरीका भी उसी लहजे में होना चाहिए कि जिस तरह के एज ग्रुप के लोगों से आप बात करने जा रहे हैं। जेंडर, मतलब किस जेंडर के साथ आप बात करने जा रहे हैं, मेल, फीमेल या combination of male and female group में आप बात करने जा रहे हैं। And next that is taste and preference. आपको ये पता होना चाहिए कि उस समय और उस माहौल में लोग किस तरह की बात सुनना पसंद करेंगे। उन्हीं के टेस्ट एंड प्रेफरेंस के आधार पर आपको अपनी speech को तैयार करना है। उदाहरण के रूप में बताता हूं, मान लीजिए कहीं पर होली मिलन समारोह है, आपको वहां बुलाया हुआ है और आप देशभक्ति के बारे में बात करें, तो शायद दोनों ही चीज़ महत्वपूर्ण तो हैं पर एक दूसरे के टेस्ट एंड प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग मैच नहीं करती हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है रेडी योर कंटेंट। बहुत सारे लोगों के पास ना अपना कंटेंट ही तैयार नहीं होता, उन्हें पता ही नहीं होता कि किस मौके पर क्या बोलना है और क्या बातें मुझे हमेशा ध्यान रखनी है। आपको ये पता होना चाहिए कि आपको जो मिलने वाला समय है मंच पर वो कितना टाइम एंड ड्यूरेशन है, कितनी देर के लिए आपको वहाँ पर बोलना है। उस समय अवधि के आधार पर ही आपको अपना कंटेंट, अपनी speech तैयार करनी है।
Example and references. Friends ध्यान रखिएगा, लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं सही तरीके के एग्जाम्पल एंड रेफरेंसेस से। और रेफरेंस जब आप बोलते हैं तो रेफरेंस का मतलब होता है कि आपकी बात की ऑथेंटिसिटी प्रूव हो गई है। जैसे गुरु चाणक्य ने कहा कि यदि सारा जीवन अनुभव करने पर लगा दोगे तो एक जीवन कम पड़ जाएगा। तो यहां पर मैंने रेफरेंस किसका लिया? गुरु चाणक्य। इसका मतलब इस बात की ऑथेंटिसिटी प्रूव हो गई कि गुरु चाणक्य ने ऐसे कहा था, तो मेरे जो शब्द हैं वो भारी भरकम हो जाने वाले हैं। नेक्स्ट, स्टोरी। शॉर्ट स्टोरी आपके पास होनी चाहिए। कई बार आपके विषय को समझाने के लिए उस विषय से संबंधित छोटी सी स्टोरी होती है जो लोगों को कनेक्ट करती है। क्यों? क्योंकि हम बचपन से ही ना अपने दादी, नानी, मामा, अपने घर परिवार से स्टोरी सुनते आए हैं। इसीलिए हमारे माइंड में ना, हमारे सबकॉन्शियस माइंड में स्टोरी को सुनने के लिए एक स्पेशल स्पेस होता है जहां पर हम स्टोरी से आसानी से प्रभावित हो सकते हैं। अगर आप कोई शॉर्ट स्टोरी सुनाते हैं तो आपको लोग ज़्यादा सा लंबे समय तक याद रखते हैं। उसके अलावा रियल फैक्ट्स। फ्रेंड्स, अगर आपकी आपकी speech में रियल फैक्ट्स भी इंक्लूड हो जाएं तो वो ज़्यादा प्रभावशाली हो जाते हैं। और रियल फैक्ट्स का मतलब क्या है कि कौन सी घटना कब हुई, उस घटना की ऑथेंटिसिटी क्या है। जैसे 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ, तो ये फैक्ट मैंने वहाँ पर लिया, कब? 1947 का। तो रियल फैक्ट्स वहाँ पर होने चाहिए। टैगलाइन एंड डायलॉग, अगर टैगलाइन और डायलॉग्स का आप इस्तेमाल करते हैं ना तो भी लोग आपको बेहतर तरीके से याद रखते हैं। जैसे मैं कई बार कहता हूँ कि वो पथ क्या प्रतीक कुशलता क्या, जिस पथ पर बिखरे शूल ना हो, और नाविक की धैर्य परीक्षा क्या, जब धाराएं प्रतिकूल ना हो। कहने का मतलब अगर आप डायलॉग्स का इस्तेमाल करते हैं ना तो वो डायलॉग लोगों को ज़्यादा प्रभावित करते हैं। बहुत सारे लोग दोहे, कविताएं, पंच लाइन इनका इस्तेमाल करते हैं, तो ये प्रभावशाली public speaking में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। नेक्स्ट, गेट बेस्ट कनेक्ट। आपको अपनी ऑडियंस के साथ ना अपना कनेक्ट बहुत बेहतर बनाना है, और कनेक्शन बेहतर बनाने के लिए ना आपको ये देखना है कि हर व्यक्ति आपके बात के प्रति पूरा ध्यान दे। और वो कैसे होता है, मान लीजिए आप एक ऑडियंस के साथ बात करना चाह रहे हैं, लेकिन कुछ लोग अपने फ़ोन में लगे हुए हैं, कुछ आपस में बात कर रहे हैं, कुछ एक दूसरे से आई कॉन्टैक्ट में बात कर रहे हैं, तो आपको ज़रूरत है वहाँ पर लोगों से अपना कनेक्ट सेट करने की, उन लोगों से कनेक्शन मिलाने की। और उसका तरीका क्या होता है, जैसे गुड मॉर्निंग विश करना, गुड आफ्टरनून विश करना, भारत माता की जय, आज नमस्कार दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूँ, मुझे लगता है सबकी एनर्जी कम है, मतलब बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो बातें हम बोल के ऑडियंस से कनेक्ट करते हैं। और जब एक बार लोग आपसे कनेक्ट हो जाते हैं ना तो वो आपकी बात को ठीक तरीके से सुनने के लिए तैयार हो जाते हैं। Next, proper eye contact. Friends, eye contact का बहुत बड़ा रोल यहाँ पर होने वाला है public speaking स्किल्स में। जैसे आई कॉन्टैक्ट में एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूँ, मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं कैमरे में देख रहा हूँ और कैमरा जो रिकॉर्ड कर रहा है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, तो ऐसा लग रहा है कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ। अगर यही बात मैं कहीं और देख कर करता हूँ कि मैं आपको कुछ बात बताने जा रहा हूँ, तो आपको ऐसा लगेगा मैं किसी और व्यक्ति से ही बात कर रहा हूँ। आपको ऐसा लग रहा है ना कि आपका और मेरा कनेक्शन नहीं है। यही बात ऑडियंस साइज के साथ होती है। अगर 10-20 लोग हैं तो आप अपनी निगाह चारों तरफ घुमा के रखें, हर व्यक्ति से एक साथ ग्रुप में बात करें।
अगर किसी व्यक्ति विशेष से बात कर रहे हैं तो उस व्यक्ति विशेष की तरफ ही आई कॉन्टैक्ट बनाए रखें। लेकिन अगर साइज ऑफ ऑडियंस बहुत बड़ा है तो आप पूरी ऑडियंस को एक साथ देखें तो उन सभी को लगेगा कि ये व्यक्ति मेरी तरफ देख रहा है। तो आई कॉन्टैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके व्यक्तित्व में, आपके व्यक्तित्व में उन शब्दों को लोगों तक ठीक तरीके से पहुंचाने में। नेक्स्ट, इन्वॉल्व विद एक्टिविटी। बहुत सारे लोग ना, क्या होता है, अगर आपकी speech बहुत लंबी है या आपको लंबी ड्यूरेशन के लिए आपको टाइम मिला हुआ है बात करने के लिए, और वहां पर यदि आप लोगों को एक्टिविटी के माध्यम से इन्वॉल्व नहीं करेंगे तो कई बार ऑडियंस डिस्ट्रैक्ट हो जाती है, क्योंकि हमारा माइंड ना साठ सेकंड तक तो एक बात को ध्यान से सुन लेता है, लेकिन जैसे ही वो विषय एक तरह से स्मूथ लेवल पे चलता है तो हम आउट ऑफ डिस्ट्रैक्शन हो जाते हैं, वहाँ कहीं ना कहीं लोगों को डिस्ट्रैक्शन हो जाता है। तो वहाँ पर ज़रूरत है कि आप कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी ज़रूर करें। जैसे कई बार आपने देखा होगा, हम लोग जब अपने स्टेज पर कोई भी परफॉर्म कर रहे होते हैं तो लोगों को बोलते हैं मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है एक बार सभी खड़े हो जाएं, और खड़े होने के बाद मैं देखता हूँ किसकी कितनी एनर्जी है। कोई भी एक्टिविटी के माध्यम से कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी हम उनसे कराते हैं जिसकी वजह से वो लोग एक्टिव हो जाते हैं और दोबारा से कनेक्शन फिट हो जाता है। आस्क क्वेश्चंस। कई बार हम अपनी ऑडियंस से किसी भी विषय, किसी भी जानकारी को लेकर कोई ऐसा प्रश्न करते हैं जिससे उनको लगता है कि मुझे उसका जवाब देना है। जैसे अच्छा मैं आप लोगों से पूछता हूँ, अच्छा कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने एक बार ट्रेन में ट्रैवल जरूर किया है, तो लोग हाथ खड़ा करना शुरू करते हैं, मतलब लोग आपसे कनेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर आस्क क्वेश्चंस की टेक्निक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं public speaking स्किल में। Next, power of voice modulation. Friends ध्यान रखिएगा, वॉइस मॉड्यूलेशन जितना बेहतर होगा ना, शब्दों का उतार चढ़ाव, टोन का उतार चढ़ाव, बात करने के तरीके में आपका वो लहजा जितना बेहतर होगा, आप उतना प्रभावशाली तरीके से लोगों से बात कर पाएंगे। जैसे आपके वर्ड्स, फ्रेंड्स एक ही बात को कहने का तरीका ना अलग अलग हो सकता है, एक ही बात को समझाने के जो शब्द हैं वो अलग अलग हो सकते हैं। तो आपको सही और सुंदर शब्दों का ही चयन करना है। कोई भी शब्द ऐसा ना हो जो कटु शब्द हो, एक तरह से कड़वा शब्द हो, दूसरे के हृदय में ना बाण की तरह चुभ जाए, ऐसा शब्द नहीं होना चाहिए। तो वर्ड्स का सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। पिच, टोन एंड टेम्पो, ये तीन चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं मंच पर बोलने की कला में। आपकी जो पिच है ना वो बिल्कुल सॉफ्ट पिच होनी चाहिए, लेकिन अगर आप क्रांतिकारी बात करें, देशभक्ति की बात करें, तो आपकी पिच स्ट्रांग होनी चाहिए। अगर आपको इमोशन की बात करें तो आपकी पिच सॉफ्ट होनी चाहिए। तो आप किस पिच से बोलेंगे ये आपके ऊपर निर्भर करता है। टोन एंड टेम्पो, टेम्पो होता है आपके बोलने की गति, कहाँ पर आपको गति लेनी है, कहाँ पर आपको उतार रखना है, कहाँ पर चढ़ाव रखना है, कहाँ पर बात को हाई पीक में बोलना है। और टोन का मतलब है आप किस एटीट्यूड, किस टोन, मतलब कहते हैं ना कि मैं दो तीन शब्द आपको सेम बोलूंगा लेकिन हर बार टोन बदल जाएगी। जैसे आपने पूछा अरे आप आए कैसे, इसका मतलब आप आश्चर्यचकित हो गए कि ये व्यक्ति यहां तक कैसे आ गया, है ना। और किसी से अगर पूछते हैं अरे आप आए कैसे या कैसे आपका आना हुआ, मतलब अब आप पूछ रहे हैं कि क्या काम है आपको, आने का क्या मतलब था, मतलब किस पर्पस के लिए आप आए हैं, ठीक है ना। अच्छा आप आए कैसे, तो यहां पर भी प्रभाव जो है बिल्कुल बदल जाने वाला है कि आपकी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की, है ना। तो यहाँ पर आपका जो टोन है ना वो उस कंटेंट से मैच करता हुआ होना चाहिए जो आप लोगों के सामने रखने जा रहे हैं। और टेम्पो मतलब आवाज़ का कितना उतार चढ़ाव आपका होना चाहिए, ये उस बात पर निर्भर करता है कि आप किस तरह की बात बोल रहे हैं। जैसे मैं कविताएं बोलता हूँ कि ठान कर देखो हृदय में, काम कोई मुश्किल नहीं, और तुम कभी भी ये ना सोचो नहीं ये मुमकिन नहीं। याद रखो जो कर्म करेगा भाग्य उसका दास है, मांग मत ईश्वर से तेरा भाग्य तेरे पास है। तो यहां पर जो टोन एंड टेम्पो है वो इस बात पर निर्भर करता है कि डायलॉग क्या आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसका हमें बहुत ध्यान रखना होता है। Next that is body language. Friends कहते हैं ना कि बहुत सारे शब्द जब हम बोलते हैं उससे पहले जब हम लोगों के सामने जाते हैं लोग हमारा जजमेंट करना शुरू कर देते हैं कि हमारी बॉडी लैंग्वेज कैसी है। और बॉडी लैंग्वेज हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए ताकि लोगों को ऐसा लगे कि ये व्यक्ति सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ कोई बात हमारे साथ रखने वाला है। जैसे आपका सबसे पहला बॉडी लैंग्वेज में जो फर्स्ट पॉइंट है दैट इज ड्रेसिंग सेंस किस तरह का है आपका, आप किस तरह के कार्यक्रम में गए हैं उसी तरह का ड्रेसिंग सेंस आपका होना चाहिए। अगर आप एक Speaker हैं तो आप सूट बूट प्रॉपर आपका जो वेयरअप ड्रेसिंग सेंस है वो बहुत बढ़िया होना चाहिए। अगर आप कोई पॉलिटिकल लीडर हैं तो आपने कभी देखा है किसी पॉलिटिकल लीडर को सूट बूट टाई वाई लगा के होता है? नहीं ना। अगर मान लीजिए आप किसी आध्यात्मिक विषय पर बात करने जा रहे हैं तो अलग तरह का ड्रेसिंग सेंस होना चाहिए। आप होली मिलन समारोह में जा रहे हैं, अलग ड्रेसिंग सेंस होना चाहिए। आप एक्सरसाइज करने जा रहे हैं, जिम करने जा रहे हैं तो आपका ड्रेसिंग सेंस उसके हिसाब से होता है ना। आप डांसिंग फ्लोर पर हैं तो आपका ड्रेसिंग सेंस डिफरेंट होता है। तो आपको ड्रेसिंग सेंस का बहुत ध्यान रखना है कि आपको लोग जब सुने तो उनके साथ साथ उनके मन में आपकी एक छवि भी वैसी बन जाए जैसी आप ड्रेसिंग सेंस रख के गए हैं। उसके बाद स्टैंडिंग पॉस्चर, आप किस तरह से खड़े होते हैं। मैंने देखा है कि बहुत सारे लोगों के खड़े होने का तरीका भी ना बिल्कुल ऐसा होता है कि एकदम ऐसा लगता है कि यार क्या बकवास तरीके से खड़े हुए हैं। मतलब या तो वो खड़े होंगे तो दोनों पैरों का गैप बहुत ज़्यादा होगा, या दोनों पैर ऐसे भिड़ा के खड़े हो जाएंगे, मतलब दोनों पैरों को बिल्कुल साथ मिला के, जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि बंदा एकदम घबराया हुआ है। ज़्यादा पैर खुले करते हैं तो आपका एटीट्यूड डिफरेंट लगता है। या कई बार लोग क्या करते हैं, मिसबैलेंस आधे तरीके से खड़े होते हैं, मतलब किसी ना किसी पूरी बॉडी का जो बॉडी वेट है ना वो किसी न किसी एक हाथ एक पैर की तरफ छोड़ देते हैं, है ना, या हाथ ऐसे रख लेते हैं गलत तरीके से या अलग तरीके से, या उनके हाथ जो है ना वो ऐसे इस तरह से मूवमेंट करने लग जाते हैं तो पता लगता है ये आदमी घबरा रहा है, या इस तरह से करते हैं, या नाखून छीलने लग जाते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपका स्टैंडिंग पॉस्चर क्या है और आपका ड्रेसिंग सेंस क्या है। उसके बाद फेस एक्सप्रेशंस। दोस्तों कहते हैं ना कि कोई भी शब्द अगर आप किसी को बोल रहे हैं तो आपके चेहरे पर भी उसका भाव होना चाहिए। आपके फेस एक्सप्रेशन बहुत ब्यूटीफुल होने चाहिए, उस बात के हिसाब से होने चाहिए जिस तरह की बात आप रखना रखने जा रहे हैं। नेक्स्ट, हैंड मूवमेंट्स। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि जब मंच पर बोलने की बात आती है ना तो उन्हें समझ भी नहीं आता कि इन हाथों का करना क्या है, और उनके हाथ कई बार ये बता देते हैं कि ये व्यक्ति कॉन्फिडेंट नहीं है।
आपके शब्दों के हिसाब से ही आपके हैंड मूवमेंट्स होने चाहिए। आप देखिए जितने भी अच्छे स्पीकर्स हैं वो हैंड मूवमेंट को हमेशा प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से यूज़ करते हैं। कभी भी ऐसा नहीं करते कि पता लगे कि वो घबरा रहे हैं, कभी उंगलियां लटका रहे हैं, कभी नाखून तोड़ रहे हैं, कभी ऐसे कर रहे हैं, या लटकाए रखते हैं हाथों को यूं सीधा और बोलते रहते हैं। तो ये वन वे ट्रैफिक लगता है कि आप एक तरफ से एक ही जगह पर एक ही रास्ते पर अकेले जा रहे हैं। तो यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है आपका हैंड मूवमेंट कैसा होना चाहिए, ये बात हमेशा हमें ध्यान रखनी है। उसके बाद conclusion and closing of your speech. आप जो अपनी speech पूरी देने गए हैं ना, उसका कंक्लूजन क्या है, क्यों आपने वो बात रखी, मतलब आपका जो विषय था उस विषय से हम क्या पर्पस सॉल्व करने जा रहे हैं, आपका पर्पस ऑफ द speech क्या था, आपने किस विषय को लेकर बात की और उस विषय से क्या रिजल्ट निकलने वाला है, या लर्निंग कह सकते हैं हम कि मैंने जो बात आज आपको बताई उससे आपको क्या लर्निंग मिलती है, या आप उससे क्या चीज़ सीखते हैं, क्या लेसन आपको मिलता है। और इंपॉर्टेंट बात, आपकी speech की जो एंडिंग है ना वो बड़ी पावरफुल होनी चाहिए। कई बार क्या होता है, एक व्यक्ति ने एंट्री बहुत अच्छी मारी, बहुत अच्छे तरीके से अपनी बातों को रखा, लेकिन जब एंडिंग का माहौल बना ना, तब उसने प्यार से अपनी बात खत्म की और चुपचाप निकल गया। तो ऐसा लगा ही नहीं कि यार प्रोग्राम क्लोज हो गया, उसकी speech कंप्लीट हो गई है। तो एंडिंग जो होनी होती है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और एंडिंग के साथ साथ थैंक्स, कि जब आपने आपके आयोजकों ने जो जिन्होंने आपको वहाँ पर आमंत्रित किया है उनका थैंक्स करना, ऑडियंस का भी धन्यवाद करना है कि उन्होंने आपको बहुमूल्य समय दिया हुआ है, है ना। जैसे मैं हमेशा अपनी speech में जब भी एंडिंग ऑफ द speech पर पहुंचता हूं तो अपने जो कार्यक्रम का समापन है वो एक कविता के माध्यम से करता हूं। वो कुछ भी हो सकती है कि बहुत सारे लोग अपने जीवन में बहुत अधिक उपलब्धि हासिल करना चाहते हैं, कि इसीलिए उनके लिए मैं कहता हूं कि फिर सब मन माफिक होगा, ना घबरा भूचालों से, एक राह निकल कर आएगी, मत चिंतित हो सवालों से। आज अंधेरा घना सही और आगे कुछ भी दिखे नहीं, कल रोशन होगा उजालों से, ना घबरा भूचालों से। मेहनत कश इंसान अगर तू सपना एक सजाएगा, थोड़ी ताकत और लगा बस सब तुझको मिल जाएगा। बढ़ा कदम और आगे चल बस, अरमा पूरा हो जाएगा, और मंजिल उनकी राह देखती जो आगे कदम बढ़ाएगा। मैं धन्यवाद करता हूं हर उस व्यक्ति का जिसने आज के इस कार्यक्रम में अपना बहुमूल्य समय दिया, और मैं धन्यवाद करता हूं आयोजकों का जिन्होंने मुझे मंच पर बोलने के लिए आमंत्रित किया और अपने विचारों को आप तक पहुंचाने का मौका दिया। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत। इसे कहते हैं क्लोजिंग speech. जब आप बेहतर तरीके से, पावरफुल तरीके से एंडिंग करें और धन्यवाद करें उन लोगों का जिन्होंने आपकी बात को ध्यान से सुना है, तो आप सही तरीके से अपनी public speaking skills को इंप्रूव कर पाएंगे। public speaking skills को ऐसी स्किल नहीं है कि जिसमें आपने एक वीडियो को देखा, सुना, समझा और आप कल से वो बेहतर करने लग जाएंगे। ये टोटल डिपेंड करता है प्रैक्टिस पर। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस आप करेंगे, जितना ज़्यादा आप अभ्यास करते रहेंगे उतना आसानी से आप अपने आप को सक्षम बनाते रहेंगे। इसीलिए ज़रूरत है वीडियो को सुनने और समझने के बाद अपनी लाइफ में उसको इम्प्लीमेंट करने की। तो फ्रेंड्स, यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर पूछें। इसके अलावा इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।